पटना में जिस तबरेज आलम को कोतवाली थाने के बगल में मारा गया वह शाह बुद्दीन का शार्प शूटर होने के साथ साथ गैंक्स आफ वासेपूर का सदस्य भी था विहार जारखन और उत्तर प्रदेश में उसने कई मर्डर किये हैं उसने पहली हत्या महस 16 साल की उम्र में जहाना बाद में की थी सबसे पहले 2001 में पटना के कोतवाली थाने के पास से ही डॉक्टर रमिश चंद्र के अपरण कांड में भी उसका नाम सामने आया था अगले साल उसने धनबाद में सिरसा के विधायक का मर्डर कर दिया था